Welcome back everyone, Darshan is here with another Filmora video. आज हम बनाने वाले हैं travel vlog opener video in Filmora 13। कोई भी opener वीडियो बनाने का सिंपल तरीका होता है टेम्पलेट्स, लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट है। सबसे पहले हम फिल्मोरा में दिए गए अलग अलग टेम्पलेट्स को हम शॉर्टलिस्ट करेंगे और सभी टेम्पलेट्स में से जो जो कंटेंट हमें पसंद आ रहा है इन सबको मिक्स करके हम बनाएंगे क्रिएटिव vlog opener video. आइए ये सारी प्रोसेस मैं आप लोगों को filmora 13 में करके दिखाता हूँ। तो हम आ चुके हैं filmora 13 में and as you can see यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी के ढेर सारे टेम्पलेट्स है। फॉर एग्जाम्पल ये वाला टेम्पलेट्स मुझे पसंद है। यदि टेम्पलेट्स को टाइमलाइन पर लाना है तो हमें इस प्लस आइकन पर क्लिक करना पड़ेगा। ये है एक और टेम्पलेट जिसमें ये वाला कंटेंट मुझे पसंद है। अब ये टेम्पलेट्स को भी हम लेके आएंगे टाइमलाइन पर। इसी प्रकार से हम स्प्लिट स्क्रीन में जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल ये वाली स्प्लिट स्क्रीन के अंदर तीन वर्टिकल वीडियो मिलते हैं जो कि मुझे पसंद है, तो इसको भी हम लेके आएंगे टाइमलाइन पर। नेक्स्ट है एक और स्प्लिट स्क्रीन टेम्पलेट्स जिसमें अगेन यहाँ पर दो वर्टिकल वीडियो दिए हैं। सबसे पहला काम ये करना है कि यहाँ पर दिए गए क्लिक टू रिप्लेस मटेरियल पर हमें क्लिक करना है एंड फिर एक्सपांड टेम्पलेट पर, एंड फिर ये टेम्पलेट्स कुछ इस प्रकार से एक्सपांड हो जाएगा। यानी कि इन टेम्पलेट्स के अंदर उपयोग किए गए वीडियोस, ओवरलेस, ये सब कुछ एक्सपांड होके हमारे टाइमलाइन पर आ जाएगा। अब ये वाली टेम्पलेट्स में से फॉर एग्जांपल मुझे इतना पार्ट पसंद आया है तो हम क्या करेंगे कि बाकी वाले जो पार्ट्स है उसको हम डिलीट कर देंगे। सेम अब ये प्रोसेस हम करेंगे नेक्स्ट टेम्पलेट्स के साथ। तो क्लिक करना है हमें क्लिक टू रिप्लेस मटेरियल पर और फिर एक्सपांड टेम्पलेट पर, और ये पूरा एक्सपांड हो जाएगा। इस वाली टेम्पलेट्स में से मुझे चाहिए इसका स्टार्टिंग पार्ट एंड एक एंडिंग पार्ट, और बीच वाले पार्ट्स को मैं टेम्पलेट्स में से निकाल दूंगा। अब रही बात स्प्लिट स्क्रीन की, तो यहाँ पर हमें ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो नंबर दिए है 1, 2 एंड 3, जिस पर हमें डायरेक्टली वीडियो लोड करना है। सो फाइनली ये है हमारा नया टेम्पलेट्स। अब यहाँ पर हमें वीडियो को रिप्लेस करना है, टाइटल्स को एडिट करेंगे, ट्रांजिशन ऐड करेंगे, बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करेंगे एंड that's it. हमारा एक creative vlog opener video ready हो जाएगा। तो हम शुरुआत करते हैं फर्स्ट वीडियो से। इसमें हमें ये वाले वीडियो को रिप्लेस करना है। रिप्लेस करने के लिए सबसे पहले हम वीडियो को इंपोर्ट करेंगे, उसकी साइज को हम एडजस्ट कर लेंगे और फिर हम पुराने वाले वीडियो को निकाल कर उसकी जगह पर रख देंगे हम नया वीडियो। तो सक्सेसफुली हमने वीडियो को रिप्लेस कर लिया है। अब नेक्स्ट हमारे सामने है स्प्लिट स्क्रीन, जिसमें यहाँ पर तीन वीडियो है जिसको हमें रिप्लेस करना है। रिप्लेस करने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ जो है ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो ये रिप्लेस कर दिया हमने फर्स्ट वीडियो को, ये रिप्लेस किया हमने सेकंड वीडियो को, और उसको कुछ इस प्रकार से हम एडजस्ट भी कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े तो। एंड ये रिप्लेस कर दिया हमने थर्ड वीडियो को और उसकी भी एक्सपोजिशन हम कुछ इस प्रकार से सेट कर लेंगे। टाइटल को चेंज करना काफ़ी आसान है, सिंपल हमें डबल क्लिक करना है एंड फिर टाइप कर लेंगे हमारा नया कंटेंट। तो इसी प्रकार से मैं सारे कंटेंट को रिप्लेस कर लेता हूँ और फिर हम ऐड करने वाले हैं ट्रांजिशन। ट्रांजिशन ऐड करने के लिए हमें जाना है ट्रांजिशन पैनल के अंदर और सबसे पहले मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ ये ग्लिच ट्रांजिशन को। ट्रांजिशन को ऐड करने के लिए हमें ड्रैग एंड ड्रॉप करना है दो वीडियो के बीच में और फिर इसकी साइज को हम एडजस्ट भी कर सकते हैं। अब इसी प्रकार से मैं सारे ट्रांजिशन को भी ऐड कर लेता हूँ। तो हमने वीडियो रिप्लेस कर लिया, टाइटल्स को चेंज कर दिया, अब सबसे लास्ट में बचा है बैकग्राउंड म्यूजिक, जिसके लिए हम जाएंगे ऑडियो सेक्शन में और यहाँ से हमें जो भी म्यूजिक पसंद है उनको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे हमारे मेन टाइमलाइन पर। And that's it. Now let me show you the final output. आज के वीडियो के लिए फिलहाल बस इतना ही। तो हम मिलेंगे फिर से एक नए फिल्मोरा ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।